Realme X2 और Redmi Note 8 Pro दोनों ही स्मार्टफोन्स इंडिया में अवेलेबल है और दोनों की स्पेसिफिकेशंस भी ऑलमोस्ट सेम है और दोनों की प्राइसिंग भी लगभग एक जैसी ही है। तो ऐसे में आपका कंफ्यूज होना तो बनता ही है कि आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन सही होगा और आपको कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा कि कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए सही है और कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। इसके पहले हम आज का वीडियो स्टार्ट करें, मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल में Realme X2 और Redmi Note 8 Pro दोनों की ही गिव अवे चल रही थी, लेकिन Redmi Note 8 Pro की गिव अवे खत्म हो चुकी है, लेकिन अभी भी Realme X2 की गिव अवे चल रही है और साथ में और भी कई सारे स्मार्टफोन्स है जिसके गिव अवे में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और जीत सकते हैं ये स्मार्टफोन्स। तो आप GizmoIndia YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आने वाली सारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। सबसे पहले हम बात करेंगे डिजाइन की। दोनों ही स्मार्टफोन्स फ्रंट से तो बिल्कुल सेम दिखते हैं, लेकिन बैक से दोनों ही डिजाइन बिल्कुल अलग है। Realme X2 में हमें सेम वही डिजाइन देखने मिलता है जो हमने Realme XT, Realme 5, Realme 5 Pro और Realme 5S में देखने मिलता है, लेकिन Redmi Note 8 Pro में हमें एक कंप्लीटली नया डिजाइन देखने मिलता है और ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है as compare to Realme X2। दोनों ही फोन्स में USB Type-C port और 3.5 mm ऑडियो पोर्ट है, लेकिन Redmi Note 8 Pro में एक एडवांटेज है कि इसमें आपको IR blaster भी मिलता है। तो डिजाइन में Redmi Note 8 Pro एक कंप्लीट विनर है as compare to Realme X2। तो Redmi Note 8 Pro को मिलता है 1 पॉइंट। चलिए बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी की। दोनों ही स्मार्टफोन्स में फ्रंट और बैक में ग्लास दिया गया है जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड है, लेकिन Redmi Note 8 Pro में एक और एडवांटेज है, ये IP52 rating के साथ आता है जो इस फोन को वाटर रिपेलेंट भी बनाता है, जिसका मतलब है अगर आप Redmi Note 8 Pro को पानी में गिरा देते हो या फिर बारिश में यूज करते हो तो Redmi Note 8 Pro को कुछ खास नुकसान नहीं होगा। तो Redmi Note 8 Pro Realme X2 के कंपेरिजन में एक ज़्यादा ड्यूरेबल स्मार्टफोन है, तो Redmi Note 8 Pro को मिलता है 1 पॉइंट। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले की। Redmi Note 8 Pro में दिया गया है 6.53 inch Full HD plus IPS LCD display, वहीं Realme X2 में हमें देखने मिलता है सुपर AMOLED display जो है 6.4 इंच का। सुपर AMOLED display होने की वजह से Realme X2 में हमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने मिलता है। वैसे तो दोनों ही स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन एक LCD display कभी भी एक सुपर AMOLED display का मुकाबला नहीं कर सकता। तो Realme X2 को मिलता है डिस्प्ले में 1 पॉइंट। चलिए अब बात करते हैं बैटरी की। Redmi Note 8 Pro में हमें देखने मिलता है 4500 mAh की बैटरी जो 18 watt fast charge support करता है, लेकिन Realme X2 में दिया गया है 4000 mAh की बैटरी जो 30 watt fast charge support करता है, जो 37 मिनट में 50% चार्ज कर सकता है। Redmi Note 8 Pro में हमें ज़्यादा कैपेसिटी की बैटरी देखने मिलती है, लेकिन Realme X2 में हमें ज़्यादा हाई स्पीड चार्जर देखने मिलता है। तो दोनों ही स्मार्टफोन्स को हम एक एक पॉइंट दे सकते हैं बैटरी के मामले में। चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस की। दोनों ही स्मार्टफोन्स आते हैं डेडिकेटेड गेमिंग प्रोसेसर के साथ, जहां हमें Realme X2 में देखने मिलता है Snapdragon 730G processor, वहीं हमें Redmi Note 8 Pro में देखने मिलता है MediaTek का Helio G90T processor जो एक प्रोफेशनल गेमिंग प्रोसेसर है। वैसे दोनों ही स्मार्टफोन्स के प्रोसेसर में जमीन और आसमान का फर्क है, क्योंकि जो Helio G90T processor है उसका Antutu score जो है वो लास्ट ईयर के फ्लैगशिप प्रोसेसर Snapdragon 845 से थोड़े ही पीछे रह गया है। अगर हम दोनों ही फोन्स के प्रोसेसर को यानी Snapdragon 730G को और Helio G90T processor दोनों को ही Snapdragon 845 से कंपेयर करते हैं तो Snapdragon 845 का AnTuTu score है 2,96,000, वहीं Snapdragon 730G का AnTuTu score है 2,59,000 और Helio G90T processor का AnTuTu score है 2,85,000। तो आप दोनों ही प्रोसेसर के AnTuTu scores को कंपेयर करके खुद देख सकते हो कि दोनों ही फोन्स के परफॉर्मेंस में कितना फर्क होगा। परफॉर्मेंस के मामले में Redmi Note 8 Pro को फिलहाल तो कोई भी मिड रेंज स्मार्टफोन बीट नहीं कर सकता। परफॉर्मेंस में तो Redmi Note 8 Pro एक क्लियर विनर है as compare to Realme X2। तो Redmi Note 8 Pro को मिलता है 1 पॉइंट। जहां तक रैम की बात आती है, दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें लेटेस्ट रैम टेक्नोलॉजी देखने मिलता है जो है LPDDR4X RAM और दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें रैम कैपेसिटी 8 GB की मैक्सिमम देखने मिलती है। तो दोनों ही फोन्स यहाँ टाई हो जाती है, तो दोनों ही फोन्स को एक एक पॉइंट मिलता है। अगर हम स्टोरेज की बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन्स में Realme X2 और Redmi Note 8 Pro दोनों ही फोन्स में हमें मैक्सिमम 128 GB internal storage देखने मिलता है और दोनों ही smartphones dedicated SD card slot के साथ आते हैं, जिससे आप फोन की स्टोरेज को एक्सपांड भी कर सकते हैं। तो दोनों ही फोन्स स्टोरेज के मामले में भी टाई होते हैं, तो दोनों ही स्मार्टफोन्स को मिलता है एक एक पॉइंट। चलिए अब बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की। दोनों ही स्मार्टफोन्स चलते हैं Android 9 Pie पर, लेकिन Realme X2 आता है ColorOS 6 custom UI के साथ और Redmi Note 8 Pro आता है MIUI 10 custom UI के साथ। Android version में तो दोनों ही स्मार्टफोन सिमिलर है क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन्स चलते हैं Android 9 Pie पर, लेकिन जहां कस्टम UI की बात आती है तो MIUI 10 बहुत बेहतर है ColorOS 6 के कंपेरिजन में। तो OS department में भी Redmi Note 8 Pro को मिलता है 1 पॉइंट। चलिए अब बात करते हैं कैमरा की। दोनों ही स्मार्टफोन्स आते हैं क्वाड रियर कैमरा सेटअप के साथ और दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें देखने मिलता है 64 मेगापिक्सल का सैमसंग GW1 sensor. दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें जो मेन सेंसर देखने मिलता है वो है 64 मेगापिक्सल का सैमसंग GW1 sensor. दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर भी देखने मिलता है जो है 8 मेगापिक्सल का, दोनों ही स्मार्टफोन्स में सेम है। और दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने मिलता है और दोनों ही स्मार्टफोन्स में हमें 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर देखने मिलता है। तो कैमरा डिपार्टमेंट में तो ये कम्प्लीटली टाई है क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन्स के कैमरा सेटअप बिल्कुल आइडेंटिकल है, लेकिन कुछ मामलों में Redmi Note 8 Pro का कोई सेंसर बेहतर काम करता है तो कुछ मामलों में Realme X2 Pro का कोई सेंसर बेहतर काम करता है। तो दोनों ही स्मार्टफोन्स के कैमरा परफॉर्मेंस में 19-20 हो सकता है, तो दोनों ही स्मार्टफोन्स को हम एक एक पॉइंट देते हैं। चलिए अब बात करते हैं सेल्फी कैमरा की। Redmi Note 8 Pro में दिया गया है ह्यूज 20 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा, लेकिन Realme X2 में उससे भी बड़ा सेंसर दिया गया है जो है 32 मेगापिक्सल का front facing camera. Realme X2 का सेल्फी कैमरा ज़्यादा बेहतर सेल्फी डिटेल्स कवर कर सकता है as compare to Redmi Note 8 Pro। तो सेल्फी कैमरा डिपार्टमेंट में Realme X2 एक कंप्लीट विनर है as compare to Redmi Note 8 Pro। तो Realme X2 को मिलता है 1 पॉइंट।
चलिए अब बात करते हैं उस चीज़ की जो डायरेक्टली आपके बजट में असर डालेगी और वो है प्राइसिंग। दोनों ही स्मार्टफोन्स रीजनेबल प्राइसिंग के साथ आते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन आते हैं तीन वेरिएंट में। Redmi Note 8 Pro आता है तीन स्टोरेज और रैम वेरिएंट में, जिसमें 6GB RAM with 64GB internal storage, 6GB RAM with 128GB internal storage और 8GB RAM with 128GB internal storage. वही Realme X2 भी आता है तीन स्टोरेज और रैम वेरिएंट में, जिसमें है 4GB RAM with 64GB internal storage, 6GB RAM with 128GB internal storage और 8GB RAM with 128GB internal storage. जो Redmi Note 8 Pro का टॉप वेरिएंट है उसकी प्राइस है 17,999 और जो Realme X2 का टॉप वेरिएंट है उसकी प्राइस है 19,999। और जो दोनों ही फोन्स के मिड वेरिएंट है, Redmi Note 8 Pro की प्राइस है 15,999, वही Realme X2 की मिड वेरिएंट की प्राइस है 18,999। और जो दोनों ही फोन्स के बेस वेरिएंट है, जो Realme X2 का बेस वेरिएंट है 4GB RAM with 64GB internal storage, उसकी स्टार्टिंग प्राइस है 16,999। और वही Redmi Note 8 Pro का जो बेस वेरिएंट है 6GB RAM with 64GB internal storage, उसकी स्टार्टिंग प्राइस है 14,999। तो Redmi Note 8 Pro कम प्राइस में आपको ज़्यादा रैम और स्टोरेज दे रहा है as compare to Realme X2। तो प्राइसिंग में Redmi Note 8 Pro एक कंप्लीट विनर है as compare to Realme X2। तो Redmi Note 8 Pro को मिलता है 1 पॉइंट। दोनों ही स्मार्टफोन्स के स्कोर कार्ड को चेक करें तो Redmi Note 8 Pro को मिलता है 9 आउट ऑफ 11 और Realme X2 को मिलता है 6 आउट ऑफ 11। तो अब तक आप समझ ही चुके होंगे कि आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन होगा बेहतर और आपको कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। अगर आपको एक स्मार्टफोन चाहिए जिसमें आपको बेहतर वीडियो एक्सपीरियंस मिले, बेहतर रेयर कैमरा हो, बेहतर फ्रंट कैमरा हो, फास्ट चार्जिंग हो, डिसेंट गेमिंग प्रोसेसर मिले और जिसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी हो, तो आपके लिए Realme X2 एक बेहतर स्मार्टफोन है, आपको Realme X2 लेना चाहिए। लेकिन अगर आप एक स्मार्टफोन चाहते हो जो प्रीमियम डिजाइन के साथ आए, जो ज़्यादा ड्यूरेबल हो, जिसमें आपको बड़ी बैटरी मिले, प्रोफेशनल गेमिंग एक्सपीरियंस मिले, जिसका कैमरा बेहतर हो और जो बजट में आए, तो आपके लिए Redmi Note 8 Pro एक बेहतर स्मार्टफोन होगा, आपको Redmi Note 8 Pro लेना चाहिए। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो मदद करेगी एक बेहतर डिसीजन लेने में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।